हेलो दोस्तो मैं रहुल आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आरजेट के पर दोस्तो आज की वीडियो में आपको Face Unlock Feature के बारे में बताने वाला हूँ जिसके जरी आप Redmi के किसी भी डिवाइस में Face Unlock Feature को Enable कर सकते हैं और इसके लिए आपको अपने डिवाइस को Root करने की जरूरती ही और नहीं आपको अपने डिवाइस में कोई Custom Wrong वगेरा इंस्टॉल करना पड़ेगा तो इस वीडियो को जो है एंड तक देख लीजिएगा जिससे आपको पता चल जाएगा कैसे आप अपने डिवाइस में Face Unlock Feature को Enable कर सकते हैं तो जल्दी से इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं without wasting any time तो चलिए शुरू करते हैं अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इस लाल बटन को दबा कर सब्सक्राइब कर लेजिएगा और साथ इस बेल का इकोड को दबाना मत बुलिएगा जिससे कि आपको हमारे नए वीडियो के नोटिशन मिलते रहेंगे जो भी मैं नहीं अप्लोड करूँगा तो फ्रेंट सबसे पहले आपको अपने डिवाइस में ये दो एफ्लिक्शन इस्टॉल का लेना है एक जो है फेस आइडिया है दोसरा जो है स्क्रीन लॉक है इन दो एफ्लिक्शन को इंस्टॉल करने बाद आपको उपे नहीं करना है आप इसस पासवर्ड वगेरा दिया होगा जैसे कि पैटन वगेरा अगर दिया होगा तो उसे डिसेबल कर देना है तो यहाँ पर मैं अपना पैटन आफ कर देता हूँ आपको यहाँ पर अपने पैटन को आफ कर देना है आफ करने के बाद उसके बाद आपको आना पड़ेगा अपन कुछ permission वगेरा देना पड़ेगा तो यहाँ पर आपको permission पे क्लिक करके जो है granted permission कर दिना है यहाँ पर आप देख पाना है display pop up window जो है cross किया हुआ है red color का तो यहाँ पर accept करना है उसके बाद दूसरा जो है permission में आपको क्लिक करना है यहाँ पर allow करना है ready हो गया दोनों उसके बाद go and see पर आपको क्लिक करना है तो go and see पर आप क्लिक कर जीएगा और यहाँ पर आपको start पर क्लिक करना है जैसे आप start पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर यह आपके face को हो चुका है अब आपको अपने दूसरे application को open करना है screen lock को तो यहाँ पर आप screen lock को जो है open कर लिजगा यहाँ पर आपको allow मांगेगा allow कर दीजगा और यहाँ पर भी आपको काफ़ी सारे permission देने पड़ते हैं तो यहाँ पर पहला permission आपको मिल जाता है तो आपको यहाँ पर तीन बार allow दे देना है उसके बाद यहाँ पर आपको grant permission मिलता है इस पर click किजिगा तो यहाँ पर देखिएगा तीन हो जो है green रहेगा अगर raid रहता है तो आप simply जो है उससे green कर जीजिगा उसके बाद यहाँ पर आप देख पाने है उपपर की तरफ और एक pop-up है, permission का, तो यहाँ पर आपको click करना है toma wag talking को उसे select करने के बाद यहाँ पर pension पर click करना है, तो यहाँ पर देख पाने है धो rate है तो इन्हें आपको edible कर देना है, तो accept कीजिएगा उसके बाद यहाँ पर दूसरे वाले को क्लिक करके accept कीजिएगा और यह जो है fully permission ले चुका है आप चाहें तो notification access दे सकते हैं पर मैं दे देता हूं फिर भी आप चाहें तो नहीं भी दे सकते हैं कोई यहां पर फर्क नहीं पड़ता है तो मैंने safety के लिए दे दिया तो आप भी दे सकते हैं उसके पा हम पर आपको face id का option विला जाता है जैसकि किacy iG बया गया तो आपको face id का option पर क्लिक करनेँ और यहां पर go to password पे कलिक करना है यहां पर एक password देना पड़ेगा उसके बाद यह आपका face ृड यह वर्क करेगा तो तो यहाँ पर आप कुछ भी password दे सकते हैं, जैसे कि pattern हो गया, number हो गया, तो मैं यहाँ पर pattern ही दे लेता हूँ, तो यहाँ पर pattern जो ओपन हो रहा है, आपको इन में से किसी भी pattern को चूज कर लेजिए, जो आपको पसंद है, मैं simple वाला चूज करता हूँ, next करता हूँ, और यहाँ पर मैं pattern दे देता हूँ, जल्दी से, तो यहाँ पर मैंने pattern को दे दिया, उसके बाद यहाँ पर settings पर आता हूँ, और यहाँ पर आपको जो है, फेवरेट नंबर वगेरा, आप जो है, question के answer दे सकते हैं, यह जो important है, अगर आप password भूल जाते हैं, तो आप यहाँ पर दे कर जो है, इसे open कर सकते हैं, पर मैं यहाँ पर नहीं दूँगा, क्योंकि मुझे password याद रहेगा, उसके बाद आपका सारा permission इसने ले लिया, अब आपका phone lock करना है, lock करने के बाद एक बार power button को प्रेस करना है, प्रेस करने के बाद यहाँ पर कुछ इस तरी के screen आएगा, और उसके बाद यह जो है आपका face ID लेगा, तो यह काफी जादा fast है, काफी जादा accurate है, और इस तरह से आप अपने Redmi के किसी भी device में आपके पास Redmi का Note 5 हो, Redmi का Y1 हो, Redmi का 5A हो, सबी device में आप face unlocking feature का मज़ा ले सकते हैं, यह दो application सिर्फ आपको install करना पड़ता है, और यह दो application उतनी जादा जगा भी नहीं लेते हैं, और नहीं जादा RAM आपके consume करते हैं, तो यह application, after all, मुझे काफी जादा बढ़िया लगा, और मैं basically अब भी face unlocking feature को ले रहा हूँ, मेरे Redmi Note 4 में face unlocking feature नहीं है, तो कुछ इस तरह के से आप जो है किसी भी Redmi के device में, जिसमें face unlocking का feature नहीं है, उस पर enable कर सकते हैं, तो I hope आपको मेरा यह video पसंद आया होगा, अगर पसंद आया होगा, तो पीस फेंड लाइक शो और सब्सक्राइब का नहीं मुत भुलेगा, और अगर इस वीडियो से related कोई भी question या फिर कोई भी कोडियो, नीचे comment section में comment कर सकते हैं, मैं definitely उसका reply दूँगा, तो friends मिलते हैं आपके साथ, अगले वीडियो में एक नए content के साथ, अब तक के लिए टटटा बाई बाई बाई, और यूँ हसते रिये, मुस्कुरात रिये और बने रिया RJ टेकनिकल्स के साथ,